सभी फ्रेंड्स को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम करेंगे sakatchauth व्रत कथा। तो सबसे पहले गणेश जी भगवान की जय, शिव परिवार की जय, सकट चौथ माता की जय। एक गांव में एक गरीब बुढ़िया और उसका बेटा रहता था। दोनों बड़ी मुश्किल से अपना गुजारा चलाते थे। बेटा रोज मजदूरी करने जाता था। एक बार एक पड़ोसन ने उस बुढ़िया के बेटे को सिखा दिया कि तेरी माँ तो तेरे जाने के बाद खूब पकवान बना बना खाती है। तब उसने सोचा, क्या पता ये पड़ोसन सच ही बोल रही हो, पर मेरी माँ ऐसा कर तो नहीं सकती। पर पड़ोसन ने तो मन में शक का बीज बो ही दिया था। अगले दिन उसका बेटा सुबह सुबह घर से मजदूरी के लिए चला गया और मजदूरी से जल्दी से कोई बहाना बनाकर घर पर वापस आ गया। और उसने देखा कि उसकी माँ तो घर में खीर, पूरी और तिल के लड्डू बना रही है। वह अपनी माँ से बहुत नाराज हो गया कि माँ, मैं तो इतनी मजदूरी करता हूँ, मेहनत करता हूँ और तू मेरे पीछे से खीर पूड़ी बना बनाकर, पकवान बना बनाकर खाती है और मुझे रूखा सूखा देती है। पर उसकी माँ बोलती है, नहीं बेटा, ऐसा कुछ नहीं है। आज तो मेरा सकट चौथ का व्रत है और यह व्रत मैंने तेरी दीर्घायु, तेरी सलामती के लिए, तेरी उन्नति के लिए ही रखा है, इसलिए ही यह सब कुछ बनाया है। परंतु बेटे की आंखों पर तो जैसे पट्टी ही पड़ गई थी। उसने अपनी माँ की एक ना सुनी और बोला, मैं तो अब इस घर में रह ही नहीं सकता, मैं यह घर छोड़कर जाऊंगा। उसके माँ के बहुत समझाने पर भी जब वह नहीं माना तो उसकी माँ ने कहा, ठीक है बेटा, अगर तुझे जाना है तो जा, तुझे मुझ पर विश्वास ही नहीं है, तुझे किसी ने झूठा पढ़ा दिया है, तू जा रहा है तो ठीक है, लेकिन अपने साथ ये तिल लेकर चला जा। आज मैंने इन तिल से ही तेरे नाम की पूजा की है। तू जहाँ जाए, जहाँ तुझे संकट लगे, ये तिल वहाँ डाल देना, तेरे बीच में जो संकट आया हुआ है वह संकट दूर हो जाएगा। उसने अनमने मन से वो तिल रख लिए। बेटा बोला, वैसे तो माँ मुझे विश्वास है कि तू झूठ बोल रही है, पर तू इतना बोल रही है, रो रही है, तो चल मैं ये तिल रख ही लेता हूँ।
अब वह बेटा घर से चल दिया। घर से निकलते निकलते ही उसे काफी देर हो गई। वह जंगल के रास्ते चल दिया। अब जंगल में उसके सामने एक भयानक सांप आ गया। अब वह डर गया क्योंकि सांप उसको डसने के लिए आगे बढ़ने लगा। तब घबराहट में लड़के को अपनी माँ की याद आई और माँ के द्वारा दिए हुए तिल की याद आई। उसने यह तिल सांप के ऊपर फेंक दिए और बोला कि अगर मेरी माँ ने सच्चे मन से मेरे लिए व्रत रखा तो ये तिल अभी इस सांप को दूर भगा दें। थोड़ी ही देर में वह देखता है कि सांप वहां से भाग गया। अब वह थोड़ा और आगे बढ़ा। अब आगे वह देखता है कि एक बड़ी नदी है और वह अपने पूरे उफान में है। अब वह उस नदी को कैसे पार करे? फिर उसने अपनी माँ के दिए हुए तिल निकाल लिए और उसने उस नदी में थोड़े से तिल डाले और बोला, अगर मेरी माँ ने सच्चे मन से मेरे लिए tilkut का व्रत रखा है तो ये तिल इस नदी के उफान को बंद कर दे और मैं आराम से नदी को पार कर लूं। फिर यही हुआ, नदी का उफान बंद हो गया और उसने नदी को आसानी से पार कर लिया। अब चलते चलते वह एक गांव में पहुंच गया। वहां पर वह देखता है कि एक गरीब बुढ़िया माई खीर बना रही है, पूरियां तल रही है, रो भी रही है और खुश भी हो रही है। अब वह लड़का बड़ा हैरान होता है कि यह रो भी रही है, खुश भी हो रही है। तो वह उस बुढ़िया से ही पूछता है, क्या बात बुढ़िया माई, तू खीर पूरी बना रही है, खुश भी हो रही है और रो भी रही है। तो बुढ़िया माई कहती है, बेटा मैं खुश तो इसलिए हूँ कि मेरा बेटा यह खीर पूरी खाएगा और उसे खीर पूरी बहुत पसंद है। मैं रो इसलिए रही हूँ क्योंकि आज मेरे बेटे का बुलावा है, उसे राजमहल में जाना है। आवा पकने के लिए आज मेरे बेटे की बलि दी जाएगी। तब वह लड़का कहता है, बुढ़िया माई बस इतनी सी बात है, कोई बात नहीं, तू ऐसा कर माँ, मुझे ये खीर पूड़ी खिला दे और मैं सो जाता हूँ। जब वो आएंगे राजा के सैनिक तब तू मुझे उठा दियो और मैं तेरे बेटे के बदले चला जाऊंगा। तब बुढ़िया कहती है, बेटा तू खीर पूरी तो ऐसे ही खा ले, ऐसी कोई बात नहीं है। तो उसने कहा है, ना ना बुढ़िया माई, ये मेरा वचन है कि मैं चला जाऊंगा। अब वह खीर पूड़ी खा करके लड़का सो जाता है। राजा के सैनिक आते हैं तो बुढ़िया माई सोचती है कि कैसे इस लड़के को उठाऊं, कैसे किसी दूसरे माँ के बेटे को बलि के लिए भेज दूं। पर वह सैनिकों की आवाज़ से उठ जाता है और कहता है, बुढ़िया माई, मैं तेरे बेटे की जगह जा रहा हूँ। वह उसके बेटे की जगह चला जाता है। अब उसको आवे में बिठाने का समय आता है। अब लड़का फिर से वह तिल आवे में पहले डाल देता है और बोलता है कि मेरी माँ ने अगर सच्चे मन से मेरे लिए tilkut का व्रत रखा है तो मुझे यहाँ कुछ नहीं होगा, और उसको आवे में बिठा दिया जाता है। अब आवा पकने के लिए आग पर रख दिया जाता है। एक दिन, दो दिन, तीन दिन के बाद भी आवा पकता नहीं है। सैनिक आकर के उतार के देखते हैं तो उसमें से टन की आवाज़ आती है। सब बड़े हैरान हो जाते हैं। अंदर से साए साए की आवाज़ आती है। सब सोचते हैं कि इसमें भूत है या पिशाच है। राजा बोलता है कि आवे को खोल करके देखो। आवे को खोल कर देखा जाता है तो उसमें से तो वह लड़का जिंदा ही निकल आता है। राजा यह देखकर बड़ा हैरान होता है। राजा उस लड़के से पूछता है कि तुम तीन चार दिन से इस आग पर बैठे हुए थे, पर तुम कैसे नहीं जले? उसने कहा कि राजा जी, ये भी एक कहानी है कि मैंने अपनी माँ पर विश्वास नहीं किया। मेरी माँ ने सच्चे मन से मेरे लिए tilkut का sakatchauth का व्रत रखा था और मैं पड़ोसनों की बात में आकर के अपनी माँ पर झूठा इल्ज़ाम लगा करके आ गया। पर मेरी माँ ने मेरे संकटों को दूर करने के लिए मुझे साथ में कुछ तिल दिए थे और कहा कि तू जहाँ भी जाए, जहाँ तुझे संकट लगे तिल फेंकते जाना, तो तेरे बीच में से संकट दूर होते जाएंगे। और मैंने इस समय भी यही किया। राजा बड़ा प्रसन्न हुआ। अब राजा को वह लड़का भी पसंद आ गया। राजा ने उस लड़के से अपनी बेटी का विवाह करा दिया। बेटी का विवाह बड़ी ही धूमधाम के साथ करवाया गया। अब वह लड़का उसी महल में रहने लगा। एक बार वह लड़का अपनी पत्नी के साथ अपने राजमहल के कमरे में खड़ा था और खिड़की से देख करके दूर गांव की तरफ इशारा कर कहने लगा, वहां मेरी बुढ़िया माँ रहती है। तो राजकुमारी ने कहा, अच्छा तुम्हारी माँ भी है, तो मुझे तुम वहीं ले चलो, मुझे यहाँ राजमहल में नहीं रहना। अब लड़का उसके इतना आग्रह करने पर तैयार हो गया।
अब राजा ने अपनी बेटी और दामाद को खूब हीरे जवाहरात, हाथी, घोड़े, दासी, दास के साथ अपनी बेटी को विदा किया। अब वह अपने गांव की तरफ बढ़ते जा रहे थे। जब वे गांव में पहुंचे तो पांच से छह बुढ़िया माई आकर के खड़ी हो गई कि ये तो मेरा बेटा है, ये तो मेरा बेटा है। अब वह लड़का भी अपनी माँ को पहचान नहीं पा रहा था, क्योंकि इतने साल हो गए थे और उसकी माँ की हालत भी अब गरीबी के कारण बहुत बुरी हो गई थी और उसकी माँ भी रो रो कर अब अंधी हो चुकी थी। तब यह अब बड़ी परेशानी वाली बात हो गई कि यह किसका बेटा है। तब गांव में किसी ने बोला, इन पांचों छह बुढ़िया माई को ऐसा करो कि चमड़े की आंगी पहना दो, जिसकी आंख चमड़े की आंगी से दूध की धार इस लड़के की मूछों पर जाकर के लगेगी, वही इस लड़के की माँ है। क्योंकि बाकी की बुढ़िया तो झूठ बोल रही थी, क्योंकि उन्हें इतनी धन और दौलत जो मिलने वाली थी। अब ऐसा ही किया गया और जो उस लड़के की माँ थी उसकी चमड़े की आंगी से दूध की धार उस लड़के की मूछों पर जा लगी। अब उस लड़के ने अपनी माँ से क्षमा मांगी और बहू ने सास के पैर छुए और तभी sakatchauth माता की कृपा से, गणेश जी की कृपा से उस बुढ़िया की आंखें वापस आ गई और घर में खूब खुशियाँ, सुख समृद्धि और बरकत आ गई। तो हे sakatchauth माता, हे गणेश जी भगवान, जैसे उनके बेटे के आपने संकट हरे, ऐसे सभी के बेटों के आप संकट हरना, खूब दीर्घायु देना, घर में खुशियाँ बनी रहे, सुख समृद्धि आए। बोलो sakatchauth माता की जय, गणेश जी भगवान की जय। करेंगे गणेश जी की कथा, तो बोलो गणेश जी भगवान की जय। एक गांव में एक बुढ़िया माई रहती थी। वह देख नहीं सकती थी। उसका एक बेटा और एक बहू थे। वह बुढ़िया सदैव गणेश जी की पूजा किया करती थी। एक दिन गणेश जी प्रकट होकर उस बुढ़िया से बोले, बुढ़िया माई, तू जो चाहे सो मांग ले। बुढ़िया बोली, मुझे तो मांगना नहीं आता, कैसे और क्या मांगू? तब गणेश जी बोले, अपने बहू बेटे से, अपने घर वालों से पूछ के मांग ले बुढ़िया माई। तब अगले दिन बुढ़िया ने अपने बेटे से कहा कि गणेश जी कह रहे थे तू कुछ भी मांग ले, मैं तुझे वो दे दूंगा। पुत्र ने कहा, माँ तू धन मांग ले। बहू से पूछा तो बहू ने कहा, माताजी नाती मांग लो।
तब बुढ़िया ने सोचा कि ये तो अपने अपने मतलब की बात कर रहे हैं। तो उसने पड़ोसनों से पूछा, तो उन्होंने कहा, बुढ़िया तू तो थोड़े दिन ही जिएगी, अब क्यों तू धन मांगे, क्यों तू पोता नाती मांगे, तू तो अपनी आंखों की रोशनी मांग ले जिससे तेरी जिंदगी आराम से कट जाए। अब जब फिर से गणेश जी आए तब बुढ़िया बोली, यदि आप प्रसन्न हैं तो मुझे नौ करोड़ की माया दे, निरोगी काया दे, अमर सुहाग दे, आंखों की रोशनी दे, नाती दे, पोता दे और सब परिवार को सुख दे और अंत में मुझे मोक्ष दे। यह सुनकर गणेश जी भगवान बोले, बुढ़िया माई तूने तो मुझे ठग लिया, फिर भी जो तूने मांगा वचन उस अनुसार मैं तुझे वह अवश्य दूंगा। और यह कहकर गणेश जी अंतर्ध्यान हो गए। उधर बुढ़िया माई ने जो कुछ मांगा उसे सब कुछ मिल गया। तो हे गणराज, हे गणेश जी भगवान, हे गणेश जी महाराज, जैसे आपने उस बुढ़िया माई को सब कुछ दिया वैसे ही सबके घर ऐसे ही भरना, सबकी सब मनोकामनाएं पूर्ण करना, घर में अंधन के भंडारे भरना। बोलो गणेश जी भगवान की जय, बोलो सकट चौथ माता की जय, गणेश जी भगवान की जय। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन अवश्य दबा दीजिए ताकि न्यू वीडियोस आने का नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिलता रहे। और कमेंट में जय गणेश जी अवश्य लिखें।